हेलो एवरीवन, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल 4apki Success। Friends, इस वीडियो में हम सब general studies यानी कि gk जीएस से मिक्स 50 क्वेश्चंस को करने वाले हैं। ये आपके आने वाले एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। इसमें प्रीवियस ईयर्स और प्लस मॉडल दोनों टाइप के क्वेश्चंस लिए गए हैं जो बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं और आप इसे एज ए प्रैक्टिस भी चेक कर सकते हैं कि आप कितने इस 50 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, जितना क्वेश्चंस का आंसर आपको आता है उसको मन में रखिए और फाइनली जाके आप एक कमेंट कीजिएगा कि कितना आपका 50 में से कितना स्कोर हो रहा है। और साथ ही साथ इस वीडियो के अंत में आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया, उसका भी उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और आप इस वीडियो का अगर PDF फाइल चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप 4apki Success ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ आपको इसका फ्री PDF फाइल मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज के इस वीडियो को। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, टैक्सी फॉर श्योर किसके द्वारा अधिग्रहित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ओला कैब। ओला कैब के द्वारा टैक्सी फॉर श्योर जो टैगलाइन है वह अधिग्रहित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दुनिया का पहला थ्री डी मुद्रित जेट इंजन किस देश ने विकसित किया है? तो इसका राइट आंसर है ऑस्ट्रेलिया ने। ऑस्ट्रेलिया के द्वारा दुनिया का पहला थ्री डी जेट इंजन विकसित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? तो नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक जो था वो था कुमार गुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उज्जैन का प्राचीन काल में क्या नाम था? तो उज्जैन का जो है प्राचीन काल में नाम अवंतिका था। क्या नाम था? अवंतिका नाम था। भारत, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हूणों का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? तो भारत में हूणों का आक्रमण काल, हुनों, हुनों का आक्रमण जो है वह स्कंदगुप्त के शासनकाल में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सांची का स्तूप किसके, किस शासक ने बनवाया था? तो सांची का स्तूप है वह अशोक के द्वारा बनवाया गया था। किसके द्वारा? अशोक के द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? तो अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप के द्वारा पढ़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने श्रीलंका भेजा था। तो बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने जो श्रीलंका भेजा था वो थे महेंद्र एवं संघमित्रा, ये दोनों को श्रीलंका भेजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम दिनों में किस धर्म का अनुयायी अनुयायी बन गए थे? तो वो जैन धर्म के अनुयायी बन गए थे। ठीक है, कौन? तो वो चंद्रगुप्त मौर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सबसे आगे थे? तो हड़प्पावासी जो थे वह कपास के उत्पादन में सबसे आगे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर था। तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो पतन था वो किस नगर में हुआ था? वह हुआ था लोथल से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना अंतिम समय कहाँ बिताया? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना अंतिम समय जो है वह श्रवण बेलगोला में बिताया था। कहाँ पे? श्रवण बेलगोला में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली है। तो कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित जो दार्शनिक पर दार्शनिक प्रणाली है वह है सांख्य दर्शन, ठीक है। सांख्य दर्शन के जो प्रतिपादन किन्होंने किया है वो कपिल मुनि ने किया। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसने रूस में लाल सेना का गठन किया? तो रूस में जो है लाल सेना का गठन किया गया था ट्राटिस्क के द्वारा, ठीक है, ट्राटिस्क के द्वारा गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रूसी क्रांति के दौरान चेका का गठन किसने किया? तो रूसी क्रांति के दौरान लेनिन के द्वारा चेका का गठन किया गया था। ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है और ये पूछे हुए क्वेश्चन है। तो आप इस वीडियो को देखने के बाद आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कितने क्वेश्चन पचास में आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक काल में आर्यों के जीविकोपार्जन यानी कि जीविका का मुख्य साधन था। तो वैदिक काल में जो आर्यों के जीविका का मुख्य साधन था वो था कृषि। कृषि पे ये लोग आधारित थे। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से किस क्रांति को अक्टूबर की क्रांति कहा जाता है? तो रूसी क्रांति को अक्टूबर की क्रांति से के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रूसी साम्राज्य को राष्ट्रों का कारागार किसने कहा था? तो रूसी साम्राज्य को राष्ट्रों का जो कारागार है वह कहा था इनको लेनिन ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग्वेद है। सबसे पुराना वेद ऋग्वेद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंद भारत की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग किया गया था। तो हिंद भारत की जनता के संदर्भ में जो हिंदू शब्द का जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का जो हिंदू शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था वो अरब के लोगों द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व किसने किया था? तो धुरी राष्ट्रों का जो नेतृत्व है वो जर्मनी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इटली के एकीकरण का पैगंबर किसे कहा जाता है? तो इटली के एकीकरण का पैगंबर है वह मेजिनी को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? मजीनी को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न निम्न में से कौन सा राजा प्रायः जनता के संपर्क में रहता था? तो अशोक जो है वह जनता के संपर्क में रहता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाल कुर्ती नामक सेना का गठन किसने किया था? तो लाल कुर्ती नामक सेना का गठन कैवूर ने किया था। अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा। किसने किया था? कैवूर ने किया था। महान सम्राट अशोक किस वंश के थे? तो महान सम्राट अशोक जो थे वह मौर्य वंश के थे। किसके थे? मौर्य वंश के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यंग इटली नामक संगठन किसने बनाया? तो यंग इटली नामक संगठन जो है वो मेजिनी के द्वारा बनाया गया था। किसके द्वारा? मेजिनी के द्वारा। अच्छा, स्पेस एक्स नाम की जो संस्थान है वह वो किसकी किसके द्वारा यह स्थापित की गई है? तो यह स्थापित की गई है एलन मस्क के द्वारा। किसके द्वारा? एलन मस्क के द्वारा। यश भारती सम्मान, यश भारती सम्मान किस भारतीय राज्य सरकार द्वारा प्रदत्त है? तो यश भारती सम्मान जो है वो उत्तर प्रदेश द्वारा दिया जाता है लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसने कविता के लिए खुशवंत सिंह मेमोरियल पुरस्कार जीता?
तो कविता के लिए खुशवंत मेमोरियल सिंह पुरस्कार इनमें से किसने जीता है? वह है अरुंधति सुब्रमण्यम। अरुंधति सुब्रमण्यम ने जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन प्रार्थना समाज से संबंधित नहीं है? तो यह है ज्योतिबा फूले। ज्योतिबा फूले का प्रार्थना समाज से प्रार्थना समाज से कोई संबंध नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पायरोमीटर निम्नलिखित में से किसका मापक के, मापन में प्रयुक्त होता है? तो पायरोमीटर है वह उच्च ताप के मापन में इसका प्रयोग किया जाता है। आयोडीन के टिंचर, ठीक है, तो टिंचर ऑफ आयोडीन का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है टिंचर ऑफ आयोडीन का प्रयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उस स्थान का नाम बताइए जहां पर सूफी संत निवास करते थे। तो सूफी संत जो है वो खानकाह में निवास करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न अक्षांश यानी अधिक वर्षा और उच्च अक्षांश यानी कि कम वर्षा, इसके तथ्य के पीछे क्या कारण हो सकता है? तो इसके तथ्य के पीछे कारण हो सकता है वाष्पीकरण, ठीक है, वे वाष्पीकरण ही इसके तथ्य के पीछे कि निम्न अक्षांश में अधिक वर्षा होगी और उच्च अक्षांश में कम कम वर्षा होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्यतः 600 फीट समुद्र की गहराई पर जाने से कितना तापक्रम कम हो जाता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए 10 डिग्री। तो 600 फीट अगर हम समुद्र की गहराई पे जाते हैं तो हमारा जो टेम्परेचर है, हमारा यानी कि वो सॉरी वहाँ का जो टेम्परेचर है वो 10 डिग्री घट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बारहवीं ब्रिक्स सम्मेलन जो है वो किस देश में आयोजित की जाएगी? तो देखिए बारहवीं जो ब्रिक्स सम्मेलन जो होने वाली है वह रूस में आयोजित की जाएगी, जुलाई महीने में रूस में आयोजित की जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में ब्रह्मांड के सबसे गर्म ग्रह की खोज की गई, उस ग्रह का क्या नाम है? तो उस ग्रह का नाम है केल्ट नाइन बी, ठीक है, सबसे गर्म ग्रह का क्या नाम है? Kelt nine B. Next question है कि भारत में पहले मानव रहित टैंक का नाम क्या है? तो मानव रहित जो टैंक बनाया उसका क्या नाम है? मुंत्रा नाम है। क्या नाम है? मुंत्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त वंश ने लगभग कितने वर्षों तक शासन किया? तो गुप्त वंश ने है लगभग 300 वर्षों तक शासन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस गुप्त शासक ने लिच्छवी वंश की राजकुमारी से विवाह किया? तो राइट आंसर है चंद्रगुप्त प्रथम। चंद्रगुप्त प्रथम ने जो है वह लिच्छवी वंश की राजकुमारी से विवाह किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस गुप्त राजा को विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है? तो चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है। महरौली दिल्ली के लौह स्तंभ में किस शासक के विषय में जानकारी मिलती है? तो राइट आंसर है ऑप्शन बी विक्रमादित्य के बारे में जानकारी मिलती है महरौली के लौह स्तंभ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनपद की जानकारी मिलती है, तो जनपद की जानकारी हमें कहाँ से प्राप्त होती है? हमें बौद्ध साहित्यों से प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वज्जी महाजनपद क्या था? तो वज्जी महाजनपद है वह कैसा था? वह गणतंत्रीय था, रिपब्लिकन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है जनपद में जाति प्रथा किस आ, किस पर आधारित थी? तो जो जनपद थे उनमें जो जाति प्रथा थी वह जन्म आधारित थी, ठीक है, जन्म आधारित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महाजनपद में गांव का प्रधान क्या कहलाता था? तो महाजनपद में गांव का प्रधान ग्राम मुखिया कहलाता था, ग्राम प्रमुख कहलाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के चारों तरफ एक परिक्रमा के लिए निम्न में से कौन सा एक ग्रह अधिकतम समय लेता है? तो राइट आंसर है बृहस्पति, ठीक है, बृहस्पति सबसे सम, ज़्यादा समय लेती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुपर मून के समय चांद लगभग कितना प्रतिशत बड़ा दिखता है? तो चौदह प्रतिशत लगभग सुपर मून के समय चांद बड़ा दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसने आईनी अकबरी व अकबरनामा नामक पुस्तक लिखी है? तो अबुल फजल के द्वारा आईनी अकबरी और अकबरनामा पुस्तक लिखी गई है। लास्ट क्वेश्चन है कि किस मुगल शासक ने दिल्ली में लाल किला बनवाया था? तो शाहजहां के द्वारा दिल्ली में लाल किला बनवाया गया था। और आपके लिए जो प्रश्न है वो ये है कि अवित्तीय विधेयकों को विधेयकों को राज्यसभा कितने समय तक रोक सकती है? तो आप इसका कमेंट का, इस क्वेश्चन का कमेंट आंसर कमेंट करके आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। छः महीना, दो महीना, आठ महीना या नौ महीना। और साथ ही साथ आपने ये पचास क्वेश्चन में आपकी कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए हैं उसका भी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऑनेस्टली ईमानदारी से बताएं। और साथ ही साथ जिन स्टूडेंट का पैंतीस से प्लस आ रहा है इस टेस्ट में, यानी कि इस पचास क्वेश्चन के सेट में पैंतीस से ऊपर आ रहा है, वो अपने आप को पास समझ सकते हैं। पैंतीस से जिन्हें नीचे आ रहा है उन्हें और पढ़ने की और मेहनत करने की ज़रूरत है। तो आप अपना आंसर हमें ऑनेस्टली कितना आया वो कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद।